सफलता एक दिन में नहीं मिलती, मगर ठान लो तो एक दिन ज़रूर मिल जाती है। तो चलिए गाइस, इसी मोटिवेशनल थॉट के साथ हम अपनी आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
हेलो गाइस, MS classes की इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आशा करता हूं कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और आपकी बिजनेस स्टडीज़ की प्रिपरेशन भी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। तो गाइस, क्लास 12th business की हमारी ये वीडियो नंबर #12 है और चैप्टर हमारा कौन सा चल रहा है, चैप्टर हमारा चल रहा है प्लानिंग। तो गाइस, चैप्टर प्लानिंग का गाइस हम आज एक नया टॉपिक डिस्कस करेंगे जिसका नाम है planning process. लेकिन गाइस, planning process को स्टार्ट कराने से पहले जो हमारे साथ नए बच्चे जुड़े हैं मैं उनको बता देता हूँ। इससे प्रीवियस वाले वीडियो में गाइस जो है गाइस, हमने प्लानिंग के गाइस इंपॉर्टेंस, उसकी लिमिटेशन हमने डिस्कस कर ली है। और जैसा मैंने आपको कहा था कि हम आगे आने वाली वीडियो में planning process को डिस्कस करेंगे। तो गाइस लीजिए, मैं आपके सामने next topic planning chapter planning का लेके आ चुका हूं जिसका नाम है planning process. तो चलिए गाइस, इस planning process को हम जल्दी से समझ लेते हैं। तो गाइस देखो, planning process में मेनली गाइस आपको 7 पॉइंट दे रखे हैं, ठीक है। और जिस सीक्वेंस में मैंने ये लिखे हुए हैं आपको इसी सीक्वेंस में याद करने हैं। अगर गाइस आपके पास NCERT book है या और कोई दूसरी बुक है और उस बुक में जिस तरह से ये सीक्वेंस दे रखा होगा, ठीक है, उसी सीक्वेंस में आपको ये प्रोसेस याद करना है। यानी कि गाइस आप इन पॉइंट्स को ऊपर नीचे नहीं कर सकते। जैसे आप लिमिटेशन में या इंपॉर्टेंस में कर देते हो, प्रोसेस में आप ऐसा नहीं कर सकते। I hope guys आपको ये बात समझ में आ गई होगी। लेकिन गाइस मैं फिर कहूँगा, NCERT अगर आपके पास है तो बेस्ट है, अगर नहीं है तो ये 7 के 7 पॉइंट मैंने NCERT से ही लिखे हैं, तो आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। यहाँ से इन सीक्वेंस को आप अपनी बुक दूसरी बुक में लिख सकते हैं अगर आपके पास NCERT नहीं है। तो चलिए गाइस, जल्दी से हम पहला यानी ये planning process का पहला पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं जिसका नाम है सेटिंग ऑब्जेक्टिव। जैसा कि इसके नाम से ही क्लियर हो रहा है, सेटिंग the objective, यानी कि इस वाले पॉइंट में हम सबसे पहले क्या करते हैं, अपने ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव को सेट करते हैं, ठीक है। यानी कि अपने ऑब्जेक्टिव को सेट करते हैं। ऑब्जेक्टिव है क्या? ऑब्जेक्टिव वो एंड रिजल्ट है जहां पे एक ऑर्गेनाइजेशन पहुंचना चाहती है। कैसे पहुंचना चाहती है? अपने ऑपरेशन के द्वारा पहुंचना चाहती है। उसके बाद ऑब्जेक्टिव जो है गाइस क्लियर होना चाहिए, स्पेसिफिक होना चाहिए और मेजरेबल होना चाहिए। इन टर्म ऑफ यूनिट में जो है वो मेजरेबल होने चाहिए। देखो गाइस, हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है कि अगले महीने हमने जो है 10,000 यूनिट प्रोड्यूस करनी है। ये हमारा क्या है? ऑब्जेक्टिव। ये 10,000 क्या है? End result. उसके बाद ये जो है गाइस मेजरेबल है इन टर्म ऑफ यूनिट, हम इसको मेजर कर सकते हैं 10,000 यूनिट में, सिंपल और क्लियर, तो ये आपको दिखाई दे रहा है। उसके बाद आपने जब हम अपनी पूरी ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव को सेट कर लेते हैं, उसके बाद अलग अलग डिपार्टमेंट भी अपने अलग अलग ऑब्जेक्टिव सेट करते हैं, लेकिन ऑर्गेनाइजेशन को ऑब्जेक्टिव को ध्यान में रखते हुए वो अपने ऑब्जेक्टिव सेट करते हैं। I hope guys आपको पहला पॉइंट समझ में आ गया होगा। अब हम जल्दी से अपने planning process के दूसरे पॉइंट की ओर चलते हैं, जिसका नाम है डेवलपिंग प्रीमिसेस। देखो गाइस, हम जो है प्लानिंग फ्यूचर के लिए करते हैं। फ्यूचर क्या है? अनसर्टेन। तो गाइस जितने भी प्लानर है वो जो है कंजेक्चर को हम बोलते हैं अनुमान। जितने भी प्लानर है वो अनुमान लगाते हैं कि फ्यूचर में क्या घटना घट सकती है, यानी कि उसका वो अनुमान लगाते हैं। Manager required to make a certain assumptions, फिर वो कुछ एजम्पशंस वगैरह बनाते हैं फ्यूचर को लेके, और उसी एजम्पशन को हम जो है गाइस प्रीमिसेस बोल देते हैं। उसके बाद नॉलेज के पॉइंट ऑफ व्यू से आप इनको पढ़ सकते हैं, लेकिन आपको जो मैंने आपको ऊपर कराया है ना, ये जो दो कराए ये तो आपको पढ़ने ही पढ़ने पड़ेंगे, और ये लास्ट का आपको पढ़ना पड़ेगा। लास्ट में क्या है गाइस कि जो प्लानिंग प्रीमिसेस है ये मेनली दो टाइप की है। पहला इंटरनल एजम्पशन, इसको गाइस आप इंटरनल प्रीमिसेस भी बोल सकते हैं, और ये किसके साथ डील करती है? ऑर्गेनाइजेशन की पॉलिसीज के साथ, हमारे पास कितने रिसोर्स अवेलेबल हैं उनके साथ, क्वालिटी ऑफ मैनेजमेंट के साथ ये डील करती है। दूसरा टाइप है guys external assumption. External assumption किसके साथ डील करता है? Political, social and technological etcetera के साथ एक्सटर्नल एजम्पशन, या हम इसको एक्सटर्नल प्रीमिसेस बोल सकते हैं, ये इनके साथ डील करता है। तीसरा पॉइंट गाइस हमारे पास आता है Identifying alternative course of action, यानी गाइस हमने जो ऑब्जेक्टिव बनाया है उस ऑब्जेक्टिव को हम कितने तरीके से कर सकते हैं, उन सारे तरीकों को हम यहाँ पे गाइस आइडेंटिफाई करेंगे, यानी कि उन सारे अवेलेबल अल्टरनेटिव वे को हम यहाँ पे आइडेंटिफाई करेंगे जिससे हमारे गोल जो है अचीव हो सके। उसके बाद जितने भी तरीके हमने ढूंढे हैं उन सारे तरीकों को हम अच्छे से स्टडी करेंगे, किसका पॉजिटिव इफेक्ट है, किसके कम नेगेटिव इफेक्ट है, उस हिसाब से पॉजिटिव एंड नेगेटिव इफेक्ट के हिसाब से हम उनको अच्छे से स्टडी करेंगे। लास्ट में क्या होगा, जो यानी जो सा भी अच्छा होगा जिसके पॉजिटिव इफेक्ट ज़्यादा होंगे नेगेटिव इफेक्ट कम होंगे, है ना, उस एक को हम चुन लेंगे, ठीक है। और गाइस एक और बात, जब हम सेलेक्ट करते हैं एक अल्टरनेटिव, उसमें मैनेजर का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल होता है, ठीक है। मैनेजर जो है गाइस एक्सपीरियंस होना चाहिए, अच्छे से वो जजमेंट ले सके, वो जो गाइस इनमें दोनों क्वालिटी अच्छे से होनी चाहिए। तो हम कह सकते हैं अगर गाइस आपको कोई बेस्ट अल्टरनेटिव सेलेक्ट करना है तो उसमें मैनेजर का भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल होता है। उसके बाद गाइस सिक्स पॉइंट में क्या है, इंप्लीमेंट the plan, यानी जो गाइस हमने प्लान सेलेक्ट किया है उसको अब इम्प्लीमेंट करने की बारी आ चुकी है। इसमें क्या है, इन this step manager जो है गाइस अपने प्लान को कम्युनिकेट करता है, अपने एम्प्लॉयज़ को बताता है कि ये ये काम है, आपको इस इस तरह से करना है, और अब आप इस प्लान को कन्वर्ट कर दो एक्शन में आप इस प्लान को कन्वर्ट कर दो। लास्ट हमारा पॉइंट आता है follow up action. Follow up action में क्या है गाइस, देखो आपने प्लान बना लिया, सेलेक्ट कर लिया, इंप्लीमेंट कर दिया, तो आपका काम खत्म नहीं हो गया। आपको जो है गाइस प्लान को रिव्यू करते रहना है। अगर गाइस उसमें कोई चेंजेस की आवश्यकता पड़ रही है, क्योंकि फ्यूचर जो है अनसर्टेन है, अगर आपको अपने प्लान में लगता है कि इसमें कुछ चेंज करना चाहिए तो हम उसमें चेंजेस भी हमें कर देने चाहिए। और लास्ट में ये पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एक नंबर में आपसे पूछा जा सकता है कि प्लानिंग क्या है। प्लानिंग एक कॉन्टिन्यूस प्रोसेस है। क्यों है? क्योंकि हमें फॉलो अप एक्शन में पढ़ा है कि अगर आपने कोई प्लान बना दिया तो ये नहीं है कि आपका काम खत्म हो गया, आपने जो है गाइस आपका जो काम है वो कंटिन्यूसली होता रहेगा। इन this way हम कह सकते हैं, we can say planning is a continuous moving process. यानी कि जब हमने ये सातवां पॉइंट पढ़ा तो हम कह सकते हैं कि प्लानिंग जो है एक कंटिन्यूस प्रोसेस है। कैसे? अगर आपने कोई प्लान बना लिया, उसको इम्प्लीमेंट कर दिया, तो आपका काम खत्म नहीं हो गया, आपको उसको उस प्लान को रिव्यू करते रहना है टाइम टू टाइम। अगर उसमें कोई चेंजेस की आवश्यकता पड़ती है, जरूरत पड़ती है, नीड पड़ती है, तो उस प्लान में हम चेंज भी कर सकते हैं। I hope guys आपको planning process समझ में आ गया होगा, ये साथ के साथ पॉइंट आपको समझ में आ गए होंगे। अगर इन 7 पॉइंट में अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप मेरे से नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं जल्द से जल्द आपकी क्वेरी को सोल्व करने की कोशिश करूंगा। इसके अलावा गाइस अगर वीडियो अच्छी लगी है लाइक ठोक देना, अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर देना, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इससे आगे आने वाली वीडियो में हम टाइप ऑफ प्लान को डिस्कस करेंगे और वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसके अलावा गाइस मैंने ये जो नोट्स हैं बहुत ईजी लैंग्वेज में लिखे हैं, ठीक है, तो आप इनको एक बार पढ़ सकते हैं। इस लेक्चर की आपको PDF file हमारे Telegram Channel पे ईजिली मिल जाएगी। आपको करना क्या है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है, वहाँ पे आपको हमारे Telegram Channel का लिंक मिल जाएगा, ठीक है। लिंक को गाइस ओपन कर लेना है, चैनल को ज्वाइन कर लेना है और इस वाली PDF को डाउनलोड कर लेना है। मैंने बहुत ही ईजी लैंग्वेज में लिखे हैं गाइस, आप एक बार पढ़ के जरूर देखो, कोई पैसा तो लगना नहीं, फ्री ऑफ कॉस्ट आपको ये नोट्स अवेलेबल है हमारे Telegram Channel पे। इसके अलावा गाइस आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, इंस्टाग्राम का लिंक भी मैं गाइस आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। इंस्टाग्राम पे फॉलो क्यों करें, क्योंकि गाइस मैं आपके लिए इंस्टाग्राम पर आप इंपॉर्टेंट MCQ quiz वगैरह लेके आता रहता हूँ अपने इंस्टाग्राम स्टोरी में। तो चलिएगा जल्दी से आज की इस वीडियो को बस हम यहीं पे एंड करते हैं। You guys amazing, thank you for watching our video. I am Sagar Dogra signing off.